सू प्रबातम वच्चों अब तक हमने कत्वतु प्रते का प्रियोग करना सीखा जिसमें हमने एक वचन वाइक्यों को भूतकाल में बहुचन में कैसे बदलते हैं तो इसके लिए कत्वतु प्रते का प्रियोग करना होता है तो क्रिया के साथ कत्वतु प्रते का प्रियोग कर आज हम प्रत्य से समंधित प्रश्ण वत्तर करेंगे। चलिए प्रश्न करते हैं। प्रश्न संक्यादों प्रश्ण है कोश्ट के दत्ता नाम, वर्तमान कालिक रुपाणा, पूत कालिक रुपाणी, बहुवचनी लिखतु। पुक्तु यानि कोश्टक में दिये वे सब्दों को जो की वर्तमान काल में दिये गए हैं उनको भूतकाल यानि भूतकाल में बादलना है यानि जो वरतमान काल का वाक्य दिया वा है उस वाक्य को भूत कालिक वाक्य बनाना है और इसके लिए हम यहां पर कत्वतु प्रत्य का प्रयोग करेंगे जैसे पहला प्रश्ण आपके उदारन के रूप में एक प्रश्ण दिया गया है बालका है पाठम पठनती अब इसका हिंदी है बालक पाठ पढ़ता है यानि ये तो वरतमान काल का हो गया वाक्य अब इसको हमें भूत कालिन वाक्य बनाना है तो बालका है पाठम पठित वंत बालक ने पाठ पढ़ा यहां तो था पेले था कि बालक पाठ पढ़ता है यानि वो पढ़ रहा है और यहां बालक बालक ने पाठ पढ़ा यानि वो पाठ पढ़ चुका है तो यानि पठंती सब्द को पठीत वंते में बदल दिया ठीक है क्यूंकि यहां पर बालक जो है कुर्वंत आया है जैसे पहला प्रशने आपके छात्रा है कोला हलम कुर्वंती छात्र जो है वो शोर कर रहे हैं कर रहे हैं यानि अभी कर रहे हैं यह वर्तमानवाई क्या है अब जो कृक्री धातु है कुर्वंती है उसको हम कत्वत उप्रते लगा करके भूत कालिनवाई के बनाएंगे तो इसमें है कि छात्रा है कोला हलम कृत वन्त है कृत वान तो एक वचन के लिए हो गया लेकिन यहां पर छात्र बोर्ष आ रहे हैं इसलिए यहां बहु वचन आएगा यहां आएगा कृत वन्त है ते फलानी खादित वन्त है वह फल खाते हैं तो फल खा चुके हैं बनाना है तो ते फलानी खादित वन्त है बालिका है गीतम गायंती बालिका गीत गाती है तो ये गीत गाती है को गरेंगे बालिका ने गीत गाया तो बालिका है गीतम गीत वत्य है क्योंकि वत्य है इसलिए आया क्योंकि ये लड़की है इस्त्रिलिंग है तो इस्त्रिलिंग में वत्य सब्द आएगा ता है फल रसम पी बनती वह फल के रस्त को पीते हैं इसको बूत कालिंग मिलाएंगे ताह फल रसम पीत वत्य है क्योंकि यहां इस्त्रलिंग कैसे आया इस्त्रलिंग आया सा तो ते होता यह तो पूलिंग हो गया सा तो ते यह पूलिंग हो गया यहां आया है ताह इसका मतलब सा ते ताह यह जो है इस्त्रलिंग का बहुचन है इसलिए यहां पर इस्त्रलिंग सब्द आएगा इसलिए यहां पीत वत्या आया है आगे है आपके वयम विद्यालम गच्छामह यह पूलिंग सब्द है हम विद्याले जाते हैं तो हम विद्याले गए बनाना है अब यहां पे तो वयम विद्यालयं गतवन्तः गच्छामे के जगे क्या आएगा गतवन्तः वयम उध्यानं पश्यामः यह वाइके इस्तिलिंग वाइके बनाना है तो वयम उध्यानं द्रिष्ट वत्य है हम सब वगीचे में हम सब ने वगीचा देखा तो यहां है द्रिष्ट वत्य सब्दा गया क्यूंकि यह यहां पर इस्तिलिंग सब्द है इस प्रकार कूर्वन्ति का कृत वत्य है खादंति का खादित वत्य है गायंति का गीत वत्य है पीबंति का पीत वत्य है गच्छामे का गत वत्य है और पश्यामे का द्रिष्ट वत्य है इस प्रकार हमने वर्तमान काल को भूत काल में बदला अब है इस दूसरे प्रश्ण को आपको अपनी कोपी में करना हैं और आज की दिनाक और ग्रह कार्य क्रमा लगा करके तीक है इसको जो आपके कृतवत्या, खादितवंतः, गीतवत्या, पीतवत्या, गतवंतः यह जो सब्द दिये इसके नीचे पैंसिल से अंडरलाइन करनी है अब रश्ण सेंक्याती रिक्स इस्थानानी भूत काली के रूपे है पूर्यतू खाली जगे में भूत काली नवाई के बरना है जैसे उधारन दिया गया है बालकाह मंदिरम अब कोश्टक में गम दिया वा है गम यानि जाना तो बालक मंदिर जाते हैं बालक मंदिर जाएंगे और बालक मंदिर गए तो यह तीन वाई के हो गया जाते हैं तो वरतमान काल जाएंगे बविश्यकाल और गए तो गय क्या हो गया? भूत का लिकवाई क्यों हो गया? तो अब हम गम को भूत काल में बदलेंगे तो गम का हो गया गत वनत है क्यूंकि यहां बालक पोस आ रहे हैं इसलिए गतवान की जगे गत वनत है आएगा पहला प्रश्न है सेवका है कार्यम क्रि यानि करना तो सेवक कार्ये करते हैं या सेवकों ने कार्ये किया वाई क्या बनेगा भूत काल का सेवकों ने कार्ये किया तो सेवका है कार्यम क्रित वनत है अब आग है सेविका है पात्रम प्रक्षाल यानि दोना तो सेविका बरतन दोती है या सेविका ने बरतन दोए तो भाई कि बूतकाल का कौन सा है सेविका ने बरतन दोए तो प्रक्षाल का क्योंकि या इस्त्रलिंग है प्रक्षाल का भवचनोल जाएगा सेविका है पात्रम प्रक्षालित वत्य है चात्रा है प्रश्नम प्रिच्यानी पूछना तो चात्रने प्रश्ने पूछा तो चात्रा है प्रश्नम प्रिष्ट वन्त है दनिका है दनम दा यानि देना तो क्या जाएगा दनिका है दनम दत वंतह बालिका है पत्रम प्रेश यानि बेजना तो क्या होगा बालिका ने पत्र बेजा बालिका है पत्रम प्रेशित वत्य है वत्य इसलिए आया है क्यूंकि यह है इस्त्रिली बहुवचन है सेनिका है देशम अब रक्ष यानि रक्षा करना तो सेनिकों ने देश की रक्षा की यह वाय क्यों वना भूत गालगा तो सेनिकाह देशम रक्षित वन्तह यानि जो कोष्टक में दी गई है दातु इस दातु के साथ कत्वतु प्रते लगा करके उस वाक्य को भूत गालेन वाक्य में बदलना है एक बार पुने देखेंगे सेवकाह कार्यम क्रित वन्तह, सेविकाह पात्रम प्रक्षालित वत्यह, छात्राह प्रश्णम प्रिष्ट वन्तह, दनिकाह तनम तत वन्तह, बालिकाह पत्रम प्रेशित वत्यह, सेनिकाह देशम रक्षित वन्तह यानि ये अपने याँ पर पर्ट्वान यानि उस बूत काल वाइके में बदला इस प्रश्ण को भी आपको अपनी कोपी में करना है अब हम प्रश्ण संक्या च्यार करेंगे एते साम वाइक्या नाम बहु अचन वाइक्या नी लिखतू इन वाइक्यों को बहु वाइक्या में बदलिये या लिखिये उधारन है बालक हर क्रीडाश गणे क्रीडित वान बालक खेल के मेदान में खेला अब यहां बालक जो है वह एक वचन है और खेक क्रिया क्या कर रहा है वो खेल रहा है खेलना और खेलना भी यहां एक वचन में है तो हमें बालक क्या हुआ करता जो करता है और जो क्रिया है दोनों को ही बहुचन में बदलना है तो किसको बदलेंगे एक तो बालक सब्द को और एक क्रीड दातु को कत्वत उप्रते लगा करके बहुअचन में बदलेंगे तो बालका हो गया बालका है क्रीडा गणे क्रीडित फान की जगे बहुअचन हो गया क्रीडित वंत है तो अपना उत्तर क्या हुआ बालका है क्रीडा गणी क्रीडित वन्त है इसी प्रकार जो नीचे दिये गए हैं उनको भी करना है पहला प्रश्ण है चात्रह देवम नमस्कृत वान चात्र ने देवता को नमस्कार किया यानि ये तो हो गया एक वचन का वाइक है अब इसको बवचन में बदलना है तो चात्र को चात्रह को हो जाएगा चात्रह देवम नमस्कृत वान की जगे क्या आएगा नमस्कृत वन्त है क्यूंकि यहाँ पर पूलिंग है तो नमस्कृत वान की जगे क्या आएगा नमस्कृत वन्त है यानि वान की जगे वन्त है यह पूलिंग सब्द है इसलिए वन्त है सब्द बवचन में लगेगा तो चात्रह देवम नमस्कृत वन्त है दूसरा सिख्षक पाठम पठित वान सिख्षक ने पाठ पढ़ा तो यहां पढ़ने वाला है यहां एक है क्रिया भी एक वचन की है तो सिख्षक को सिख्षक को सिख्षक का है तो यहां बवचन क्या आएगा सिख्षक का है पाठम पठित वान की जगे क्या आएगा पठितवान की जगे क्या आएगा पठितवन्त है पठितवान की जगे आएगा पठितवन्त है क्योंकि पठितवान एक वचन है इसका बहुत चन हो जाएगा पठितवन्त है इस प्रकार वाग्य बना सिख्षका है पाठम पठितवन्त है तीसरा है बालिका पत्रम लिखित वती बालिका ने पत्र लिखा यहां बालिका एक वचन है और क्रिया भी एक वचन है बालिका और क्रिया दोनों को बवचन में बदलना है तो बालिका है बालिका बालिके बालिका है तो बालिका है पत्रम लिखित वती के जगे क्या आएगा बवचन मे लिखित वत्य के जगे क्या आएगा बबुचन में? लिखित वत्य है क्यों? क्योंकि ये इस्तलिंग सब्द है तो इस प्रकार बालिकाह पत्रम लिखित वत्य है बालिकाओंने पत्र लिखा चोता है सिक्सिका लेखनिम दत्वती यानि सिक्सिका ने लेखनी यानि कलम दी अब यहां पर सिक्सिका बहुचन बनाना है और दत्वति को भी बहुचन में बदलना है तो सिक्सिका है, सिक्सिका की जगे क्या होगा? सिक्सिका है लेखनी, दत्वति की जगे क्या होगा? दत्वति की जगे के क्या लिखना है दत्वत्य क्या आएगा दत्वत्य है सीख सीखा है लेख नीम दत्वत्य है अब है एहम सरस्वति वंदना कृत्वान अब जो है एहम सब्द है उसको बहु अचन्वे मदलना है तो एहम आवाम वयम तो एहम की जगे क्या आएगा? वयम आएगा और कृतवान की जगे क्या आएगा? क्या आएगा कृतवान की जगे? कृतवन्तह तो कृतवान की जगे कृतवन्तह आया अब आगे बना एहम आवाम वयम वयम सरस्वती वंधनाम कृतवन्तह अब आगे एहम मिश्ठानम खादित वति मैंने मिठाई खाई अब ये एक वचन है तो हम सब ने मिठाई खाई बनाना है अहम आवाम वयम वयम मिष्ठानम खादित वति की जगे के आएगा खादित वत्य है वयम मिष्ठानम खादित वत्य है इस प्रकार एक वचन वाक्य को बहु अचन वाक्य में बदला वो भी भूतकाल में एक बार वापस देखेंगे चात्राह देवं नमस्पृत वन्तह सिक्सकाह पाठं पठित वन्तह बालिकाह पत्रं लिखित वत्याह सिक्सिकाह लेखनिम दत वत्याह वयम सरस्वती वन्दनाम कृत वन्तह वयम मिष्ठानम खादित वत्याह अब आप ग्रहकार्य में प्रश्न संक्या दो वै तीन करनी है अपनी कोपी में आज की दिना ग्रहकार्य क्रमाग आज आपका पांच है लगा करके अपनी कोपी में प्रशन संक्या 2 और 3 करना है